नहीं, कैंडिडेट चेंज तो आ, पार्टी में होते रहता है, लेकिन नॉर्मली बहुत कम होता है ऐसा। मैं यहाँ इलेक्शन कमेटी का मीटिंग में मैं नहीं था। जिस दिन प्राइम मिनिस्टर यहाँ ईटानगर आए थे उसके बाद मैं भी तुरंत चले गए और अचानक सेंट्रल पार्टी ने बोला कि कैंडिडेट का लिस्ट भेज दीजिए, तो यहाँ चुनाव समिति का बैठक में मैं नहीं था, मैं अंडमान निकोबार में था। अंडमान से मैं जब दिल्ली पहुँचा तो लिस्ट लेके दिल्ली में आया। उस समय तेजू का बदांग तायंग का नाम में यहाँ से रिकमेंडेशन हुआ और उसमें एक यूनानिमसली उन्होंने कहा कि उसको टिकट देना चाहिए, लेकिन बाद में सेंट्रल कमेटी ने शायद उसका कुछ रिपोर्ट देखा होगा और वहाँ का समीकरण को देखा होगा, फिर हाई कमांड ने फिर कहा कि टिकट चेंज करना चाहिए। तो मैं टिकट प्रक्रिया में इतना बहुत एक्टिवली मैं रोल प्ले नहीं करता हूँ, वो पार्टी प्रेसिडेंट और मुख्यमंत्री जी देखते हैं। लेकिन जिसका चेंज हुआ मैं उसके लिए दुखी हूँ कि किसी का भी टिकट चेंज होगा तो हम लोग सबको फील करता है कि ह्यूमिलेशन होता है, लेकिन जिसको टिकट मिला है वो भी अपना है, तालमेल करके काम करना चाहिए। मेरे लिए विपक्ष पक्ष सब अपना है, रूलिंग अपोजिशन बोल के नहीं है। लेकिन बीजेपी के अंदर में जो टिकट चेंज हुआ, मेरा तरफ से अपील रहेगा कि जिसके लिए जो टिकट चेंज हुआ और जिसका टिकट चेंज किया, दोनों इसको बहुत पर्सनल मत लीजिएगा। और क्योंकि हाई कमांड का निर्देश था तो इसमें हम लोगों का इसमें बहुत रोल नहीं होता है। और वैसे भी मैं डायरेक्ट Ticket Distribution में मैं इतना इन्वॉल्व कभी भी नहीं होता हूँ। मैं जब से एमपी बना है, जब मैं नेशनल सेक्रेटरी था 2004 से 2009 तक पार्टी का मैं नेशनल सेक्रेटरी था, तब मैं बहुत इन्वॉल्व होता था। आजकल मैं Ticket Distribution में मेरा इतना रोल नहीं होता है। मैंने अभी आपको बताया तो वो कैंडिडेट लिस्ट कैंडिडेट फाइनलाइज करने में मैं मीटिंग में ही नहीं था। मैं जब यहाँ कैंडिडेट का लिस्ट बनाने के लिए फाइनल कमेटी का मीटिंग हुआ था उसमें मैं था नहीं, मैं अंडमान में था और अचानक इमरजेंसी मीटिंग बुलाया तो मैं था भी नहीं उसमें। इसी में जैसे कि मेरा खिलाफ कोई लड़ रहा है, वो Kiren Rijiju बहुत अच्छा है बोल के तो फाइट नहीं करेगा ना, वो तो यही कहेंगे कि Kiren Rijiju ठीक नहीं है। डेमोक्रेसी में आपको अपोजिशन होना पड़ेगा ना, कम से कम दस परसेंट पंद्रह परसेंट तो अपोजिशन होता ही है। जैसे कि लास्ट इलेक्शन में आप लोग को शायद मालूम नहीं होगा, इन लोगों ने क्या किया, फेसबुक में 200-300 आदमी ग्रुप बनाया, वो फेक नाम भी होता है, वो उनका काम है मुझे गाली देना।
लेकिन जमानत तो जब्त हुआ सबका, लेकिन फेसबुक में देखेंगे तो आपको वोट नहीं मिलेगा ऐसे ना। वोट तो जनता देता है। ऐसे सोशल मीडिया में गाली देने के लिए मैं भी चाहूँगा तो ऐसे बना सकता हूँ ना, लेकिन मेरा पास टाइम नहीं है ये सब करने के लिए। अगर मैं अभी 500 यूथ को एंगेज करेंगे कि आप सिर्फ गाली देते रहो दूसरा को, तो तो गाली से भर जाएगा। <laughs> ये सब मेरा पास कहाँ समय है फेसबुक में गाली गाली देने के लिए।
सर आपका बात नहीं काटती हूँ, लेकिन सर छोटा सा सवाल रहेगा। रिसेंटली हमने विजिट किया था बोमडिला, आपका होम डिस्ट्रिक्ट ही है, वहाँ के लोग भी आपसे काफ़ी नाराज़ हैं। उनका कहना है कि Kiren Rijiju नाफरा जा सकता है लेकिन बोमडिला नहीं आ सकता, इस पे क्या कहेंगे सर?
ऐसा ऐसा नहीं होता है। अगर मैं यूनियन मिनिस्टर होकर के एक गांव को मैं अपना मेरा गांव है करके वहीं बैठते रहेंगे तो फिर आप देश सेवा नहीं कर पाएगा। देश सेवा करना है तो सबको बराबर ट्रीट करना पड़ेगा। मेरे लिए कोई फेवरेट नहीं है, सब फेवरेट है। इसलिए ये सब छोटे छोटे जो आ, लोग सोचते हैं ना कि आप मेरा गांव का है, सारा एमपी फंड इसी गांव में दे दो, ऐसा नहीं होता है। सबको बराबर देना है। एक एक लाख देने से भी सबको बराबर देना चाहिए।
सर मेरे ओर से लास्ट सवाल रहेगा सर। अ, सर आपने मेंशन किया फिल्म इंस्टीट्यूट को लेकर जोते में, एंड I guess आप अवेयर होंगे कि वहाँ में एनआईटी भी है, दस साल से भी ज़्यादा हो गया सर वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं हुआ, एंड I guess
नहीं नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो गया, अभी प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेशन किया।
प्रॉपर वे से नहीं हुआ है सर, हम खुद भी जाके देखे हैं।
हाँ
तो आपसे हम यही जानना चाहेंगे क्योंकि जब हम सीएम से अ, सवाल रखते हैं तो वो कहते हैं कि सेंट्रली फंडेड प्रोजेक्ट, तो आप आपकी तरफ से कुछ इनिशिएटिव लिया जाएगा
हाँ हाँ, सेंट्रल प्रोजेक्ट है। मैं गया ना, मैंने उस दिन बता दिया लोगों को कि ये जो भी कॉन्ट्रैक्टर डिले करता है उसको बुला करके टाइम बाउंड करो, इसको पैसा देने वाला हम हैं, प्रोजेक्ट लाने वाला हम हैं, और कॉन्ट्रैक्टर अगर समय में ख़त्म नहीं करेगा तो कॉन्ट्रैक्टर को भी तो पकड़ना पड़ेगा ना।
सर? आयुष को लेकर क्या कहना चाहेंगे सर? आपने सैंक्शन करवा दिया, इनॉग्रेशन हो गया, लेकिन प्रॉपर वे से चल रहा है कि नहीं आपको पता है वो चीज़?
बिल्कुल, वो जो भी जिम्मेदारी ऑफिसर है जिसको भी वहाँ इंस्टीट्यूट संभालने के लिए रखा है उसको जिम्मेदारी दे करके काम करवाना है।
सर शॉर्टेज ऑफ फैकल्टीज है, शॉर्टेज ऑफ
सब ये विषय बहुत लंबा है, कोई भी चीज़ मैं बोल रहा हूँ <coughs> काम एक आदमी नहीं करेगा। अब होम मिनिस्टर तो हर पुलिस बीट का तो वो नहीं दिखेगा ना, वो भरोसा करके एसपी होते हैं वहाँ में, एसपी के अंदर में फिर एसएचओ होता है, थाना होता है, फिर वहाँ गार्ड होता है, सबको परफॉर्म करना होता है, सबका ड्यूटी है, सबका रिस्पॉन्सिबिलिटी है। यहाँ एक आदमी का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होता है, सबको। अभी जैसे पेपर लीक में जो पेपर लीक हुआ तो जो पब्लिक सर्विस कमीशन को तो गवर्नमेंट नहीं चला सकता है। अगर पब्लिक सर्विस कमीशन को भी गवर्नमेंट कंट्रोल करेगा तो वो कैसे ऑटोनोमस हो जाएगा? तो ऑटोनोमस बना करके रखा है, ऑटोनोमस में ही चोरी करता है, वही पेपर बेचता है, तो कितना गलत बात है। तो एक्शन तो लेना पड़ेगा ना। जैसे एक आदमी गलत काम करता है फिर बाकी को बदनाम देता है।
सर मैं सर मेरा तरफ से एक सवाल है।
हम्म।
आ, सर आ, अभी वेस्टर्न पार्लियामेंट से बहुत सारा कैंडिडेट्स आ रहे करने के लिए ऑलमोस्ट आठ टू जैसा नाम आ रहे हैं अभी, जिसमें से Nabam Tuki भी है Congress में से, वो एक फिगर है वो जो। तो आपको लगता है कि you know, do you really have an opponent this time?
देखिए, Nabam Tuki साहब बहुत अच्छा इंसान है और जेंटलमैन है। वो राजनीति में मेरे से पहले आए हैं, वो एमएलए छः बार बन चुके हैं और लास्ट टाइम भी मेरे खिलाफ Nabam Tuki जी ही कॉन्टेस्ट किए थे। लेकिन क्या है, Tuki साहब का टाइम जो है पार हो गया अब, क्योंकि वो चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, सिक्स टाइम्स एमएलए रहे हैं, तो जितना करना था Tuki साहब ने कर लिया। अब Congress का युग इस देश में समाप्त हो चुके हैं। तो Tuki साहब तो मैं मिलने से उसको यही बोलेगा कि आपको पार्टी ने कॉन्टेस्ट करने दिया तो ठीक है, मगर आप अंदर से मुझे ब्लेसिंग दीजिए, क्योंकि काम तो मुझे ही करना है। कल को सगाली का काम हो या गांव में एक स्कूल बनाना है, बॉर्डर एरिया में कोई मेडिकल सेंटर बनाना है, तो मुझे ही करना है ना। ये तो Tuki साहब तो नहीं करेंगे। इसलिए Tuki साहब भी जानते हैं, वो चुनाव Congress पार्टी ने Nabam Tuki साहब को मेरे खिलाफ में टिकट दे के लड़वा रहा है, लेकिन Tuki साहब खुद भी जानते हैं कि अरुणाचल का सेवा मुझे ही करना है, दिल्ली में बैठ करके हमको ही दौरा दौरी करना है। अरुणाचल के लोग दिल्ली में जाएंगे, <clears throat> कोई एक्सीडेंट होगा मुझे ही देखना है, कोई कोई बीमार होगा मुझे ही इलाज करवाना है, वहाँ फेस्टिवल होगा, कुछ मीटिंग होगा, डेलीगेशन आएगा, एक्सकर्सन जाएगा, सबको मुझे ही देखना है। वो Tuki साहब भी मुझे अंदर अंदर से ब्लेसिंग दे रहा है।
तो आप कॉन्फिडेंट है?
कॉन्फिडेंस का बात ही नहीं है, Tuki साहब खुद ही हमको ब्लेसिंग दे रहा है, तो मेरा कॉन्फिडेंस का इसमें सवाल कहाँ से आता है?
सर, अरुणाचल का सबसे बड़ा इशू है Chakma Hajong issue. आप 2019 में आप जब जीत के आया था तब बोला था कि ये Chakma Hajong issue को आप जल्दी ही सॉर्ट आउट करेंगे, लेकिन अभी 5 साल गुजर गया, लेकिन कुछ भी सोल्यूशन नहीं आया।
नहीं, नहीं, सॉल्यूशन <clears throat> सॉल्यूशन ऐसा है, Chakma Hajong को उस ज़माने में जब लेके आया था, कुछ लोग नेहरू के समय में आए थे, कुछ इंदिरा जी के समय में लाए थे, 60s में। वो बढ़ते बढ़ते इतना ज़्यादा हो गया, लेकिन हम लोग जब सरकार में आए 2004 में, तब तक तो चकमा संख्या इतना ज़्यादा हो गया। अब इंसान होने के नाते सबको सकते हैं, सबको उठा के तो आप फेंक नहीं सकते हैं, उसको ह्यूमैनिटेरियन तरीके से बाहर ले जाना होगा। हम लोगों ने क्लियरली कहा कि पहले Congress समय में जो गलती हो गया, हो गया, हम वापस नहीं जा सकते। हमारे समय में आपको कोई सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, आपको सिटीजनशिप देंगे मगर अरुणाचल में नहीं देंगे, आप लोग अरुणाचल से बाहर जाने का व्यवस्था शुरू कर दीजिए। ये हम लोग ने क्लियरली चकमा लोगों को कन्वे कर चुके हैं। आप कभी भी मत सोचिए कि अरुणाचल में सिटीजनशिप मिलेगा। और जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास किया है सीएए, उसमें कानून बना दिया है पार्लियामेंट ने कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से जो भी माइनॉरिटीज, क्रिश्चियन, हिंदू, बुद्धिस्ट, पारसी, जैन, जो भी इंडिया में आया है उसको सिटीजनशिप देगा, मगर वो 2014 से पहले जो भी आया है सिटीजनशिप देगा, मगर अरुणाचल प्रदेश में नहीं। ट्राइबल स्टेट्स, प्रोटेक्टेड स्टेट्स, हमारा जैसे जो अरुणाचल ट्राइबल स्टेट है, यहाँ अब कोई फॉरेनर यहाँ सिटीजनशिप नहीं मिलेगा, रेफ्यूजी को भी नहीं मिलेगा। वो Congress के समय में जो गलती किया वो तो हम वापस तो हिस्ट्री में तो जाके चेंज नहीं कर सकते, लेकिन हमारे समय में अब नहीं मिलेगा। और सीएए में कानून पास हो गया, अब Chakma Hajong को अरुणाचल में उनको सिटीजनशिप नहीं मिलेगा।
सर मेरा
एज ए इंडियन आ, आ सकते हैं, लेकिन सिटीजनशिप नहीं मिलेगा अरुणाचल में।
मेरा कहने का मतलब है कि जब आप, आपको याद होगा शायद आपने एक ब्रीफिंग पे कहा था कि जल्द ही डिपोर्टेशन करेंगे, तो वो पाँच साल हो गया, कब होंगे?
वही तो मैं बोल दिया ना, तो डिपोर्टेशन वहाँ, वही तो मैं आपको बता रहा हूँ ना। अब यहाँ नहीं बैठेंगे तो कहीं तो जाना पड़ेगा उसको। <clears throat> आप चाहते हैं कि हम उसको गोली मार दें क्या? जब कहीं जाने के लिए जगह तो कहीं एक्सेप्ट तो होना पड़ेगा ना। देखिए कुछ चीज़ होता है ह्यूमैनिटेरियन प्रैक्टिकल सोचना चाहिए। मैं आपको दो मिनट देता हूँ, आप सोच के बताइए कैसे उठा के ले जाएगा इंसान को। कहीं जगह तो चाहिए ना उसको, आप बे ऑफ बंगाल में तो नहीं फेंक सकते ना। तो वो बाहर में एडजस्टमेंट का जगह ढूंढ रहा है, एडजस्टमेंट नहीं हो पा रहा है। लेकिन हम लोग तो कह दिया अरुणाचल में आप टेम्प्रेरी है, आप परमानेंट नहीं बैठ सकते है। जब तक आप बैठेंगे आप टेम्प्रेरी है, आपको ना एसटी सर्टिफिकेट मिलेगा, ना इंडियन सिटीजनशिप अरुणाचल अरुणाचली होके आपको मिलेगा, नहीं। वो क्लियर है, रूल बन चुका है, कानून बन चुका है।
सर वो जब अगर वो बीस साल में भी जगह नहीं ढूंढ पाएँगे तो क्या उनको यहीं पे रहने देंगे?
तो नॉन ट्राइबल लोग भी तो बैठता है, कोई पचास साल से बैठा हुआ है, लेकिन अरुणाचली होके तो नहीं बैठा ना।
सर लेकिन सर मेरा लास्ट
वो बैठेगा लेकिन अरुणाचली होके नहीं बैठेगा।
सर अभी डिपोर्टेशन का तो बात हो गया, लेकिन इनका क्वेश्चन सुन के एक सवाल आ रहा है कि सर सिटीजनशिप नहीं देगा आप कह रहे हैं, नहीं मिलेगा उनको कह रहे हैं, लेकिन कई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोटिंग राइट उन्हें दिया गया है।
वोटिंग राइट तो हर इंडियन को देता ही है ना, तो यहाँ नॉन ट्राइबल्स को वोटिंग राइट नहीं है क्या?
सर उन लोग फिर सर उन लोग फिर यहाँ पे तो होगा नहीं बोल रहा है।
उसका आप लोग एक चीज नहीं समझ रहे हैं, हर इंडियन का वोटिंग राइट कहीं भी है मिलेगा। अभी हमारा अरुणाचल में लगभग नॉन ट्राइबल वोटर्स अरुणाचल में लगभग तीन लाख है,
सर you mean जो अभी चकमा अरुणाचल में रह रहे हैं इंडियन,
लेकिन तीन लाख वोटर हो गया मतलब वो थोड़ी ना अरुणाचली ट्राइबल बन गया।
सर you mean जो चकमा अभी अरुणाचल में रह रहे हैं वो इंडियंस है।
हाँ।
तो कानून बन चुका है ना, सिटीजनशिप का जो कानून बना है उसको क्या कहते हैं, आप लोग पढ़ा होगा।
जी।
2014 से पहले जो भी माइनॉरिटीज वहाँ रिलीजियस प्रोसिक्यूशन करके जो भगाया उसको सिटीजनशिप दिया जाएगा, मगर अरुणाचल में नहीं मिलेगा, ट्राइबल स्टेट में नहीं मिलेगा। रूल क्लियर हो गया ना। तो अरुणाचल तो खुले सीएए को सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि कानून बन चुका है कि अरुणाचल में अब कोई सरकार चाहने से भी किसी रेफ्यूजी को यहाँ नहीं बसा सकता है, उसको सिटीजनशिप अरुणाचली बनकर के नहीं मिलेगा।
सर, एक एक सवाल।
लास्ट, हाँ?
हाँ, एसीएफ का एक स्टेटमेंट था, तवांग चर्च एसटी हटा देंगे और एक एंटी कन्वर्जन बिल वगैरह लाए। इस चीज़ को लेकर क्रिश्चियन लोग का मतलब एक वहाँ में एक नाराजगी है कि वोट वोट इंडिया अलायंस को देने से। इसमें आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, सबसे
सेक्युलर वर्ड भी हटा देगा बोल के एक हवा में चला रहा है सर।
आज का दिन में मोदी जी के नेतृत्व में सबका साथ सबका विकास का जो हमारा मंत्र है उसमें सब इंक्लूड है। यहाँ आपस में दो गुट अगर कुछ बोलेगा तो उसको ब्लेम मुझे क्यों देना है? आप ट्राइबल हैं, आप कोई भी धर्म मना मना सकते हैं, तो आपका राइट को तो मैं तो नहीं छीन सकता हूँ। कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा है वो मैं तो बदल नहीं सकता हूँ। इसलिए जो आपस में बोला बोली होता है उसको लेकर के पॉलिटिकल कलर नहीं देना चाहिए। तवांग चर्च के बारे में मैंने तो पहले ही बोल दिया, इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए वहाँ के लोकल लोगों के साथ बात करना चाहिए, क्योंकि वो लैंड का इशू है, वो मेरा ज़मीन नहीं है। वहाँ के प्रशासन और वहाँ के लोकल लोगों के साथ बातचीत करके सॉल्यूशन निकालना चाहिए। हर चीज़ आप एमपी को बोलेंगे ऐसा नहीं हो सकता है। हर हर आदमी, हर एक का रोल होता है। यहाँ में जैसे कि एक बार पेमा खांडू साहब का खिलाफ मैं यहाँ मूवमेंट चलता है बोल के बा, बाहर में इतना फैला दिया। मेरे पास में दो तीन जर्नलिस्ट आए, वो बोला कि आप पेमा खांडू साहब के खिलाफ मैं काम कर रहा है, आप चीफ मिनिस्टर बनेगा क्या? मैं बोला कि मैं अरुणाचल स्टेट पॉलिटिक्स छोड़ दिया है। लोग हंसेगा कि यूनियन इतना सीनियर मिनिस्टर होते हुए भी यहाँ अंचल मेंबर, ग्राम पंचायत, जिला परिषद में हाथ डालता है बोलेगा, इसलिए मैं इसका टोटल लोकल पॉलिटिक्स को मैं छोड़ दिया, मैं सिर्फ पार्लियामेंट के लिए फाइट करूंगा, पेमा खांडू साहब को स्टेट चलाने दीजिए। मैंने ये बोला, किसी ने उसको बदमाशी करके कि Kiren Rijiju अरुणाचल को इंटरेस्ट नहीं है बोलता है, तो ऐसा बदमाशी होता है ना अरुणाचल में। तो इस तरह का चीज़ों को आप लोग ही तो सही करना चाहिए। मैं यहाँ बोल रहा हूँ कि पंचायत इलेक्शन में हाथ नहीं डालेगा और वो दूसरा बोल रहा है कि वो अरुणाचल इंटरेस्ट नहीं है। तो ऐसा होता है, आदमी कुछ बोलने के लिए बोलेंगे। एसीएफ को मैंने पहले अपील कर चुका है, धर्म के नाम से कभी भी अपील मत कीजिए और उसको आप पॉलिटिक्स में मत जोड़िए, क्योंकि हमारे समाज के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा और बाद में दाग लगेगा। जो आज धर्म के नाम से पॉलिटिक्स कर रहे हैं ना, उसी पे उसके धर्म के लोग बाद में ब्लेम करेगा कि इसके समय में पॉलिटिसाइजेशन किया गया है संगठन को। एसीएफ नॉन पॉलिटिकल है, इसलिए उसको हम लोग इज्जत देना चाहिए।
Thank you.
Thank you.